Hey everyone, welcome to Your Education Hub. आज की इस वीडियो में हम समझेंगे General Exception के Introduction के बारे में। ये वीडियो General Exception के ऊपर आने वाली एक सीरीज़ ऑफ वीडियोस का पहला वीडियो है, जिसमें हम General Exception के हर एस्पेक्ट को समझेंगे। इस वीडियो और इसके बाद आने वाली वीडियो में हम General Exception के टॉपिक के एक बेसिक Introduction को समझेंगे, जो कि General Exception के ऊपर आने वाली फ्यूचर वीडियोस का बेस होंगी। तो चलिए अब हम देखते हैं General Exception के Introduction को, जिसमें हम ये समझेंगे कि General Exception आखिर होता क्या है। इंडियन पीनल कोड 1860 के Chapter 4 का टाइटल है General Exception. यह चैप्टर कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस या फिर कंडीशंस यानी कि कुछ ऐसी स्थितियों या शर्तों की बात करता है जिसके अंतर्गत अगर किसी पर्सन ने कोई ऑफेंस कमिट कर दिया है तो फिर उसे उसके उस ऑफेंस के लिए कोई भी पनिशमेंट नहीं होगी। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी ऑफेंस को कमिट करने के लिए उसमें एक्टस रियस और मेंस रिया इन दोनों का होना ज़रूरी होता है। यानी कि किसी पर्सन ने किसी ऑफेंस के लिए रिक्विजाइट एक्टस रियस और मेंस रिया इन दोनों को फुलफिल करते हुए कोई ऑफेंस कमिट कर दिया है, लेकिन अगर उसका वो ऑफेंस Chapter 4 के किसी भी सेक्शन के अंडर में आता है तो फिर उसे उसके उस ऑफेंस के लिए कोई भी सज़ा नहीं होगी। अब यहाँ पे आपको ये लग रहा होगा कि अगर किसी पर्सन ने ऑफेंस के दोनों रिक्विजाइट इंग्रेडिएंट्स को फुलफिल करते हुए कोई ऑफेंस कर दिया है तो उसे क्यों नहीं पनिशमेंट होगी। तो इसका कारण है मेंस रिया के डिफरेंट स्टेजेस जिनकी ग्रेविटी अलग-अलग होती है। मेंस रिया में इंटेंशन और नॉलेज ये दोनों ही होती हैं और इंटेंशन की ग्रेविटी यानी कि गंभीरता नॉलेज से ज़्यादा होती है। तो इसलिए अगर किसी पर्सन ने एक्टस रियस और मेंस रिया के साथ कोई ऑफेंस किया और मेंस रिया में अगर उसने इंटेंशन की कंडीशन को फुलफिल किया है तो फिर उसे General Exception के अंडर में किसी भी तरह का कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। लेकिन वही अगर उसने मेंस रिया को फुलफिल करते हुए नॉलेज के साथ और एक्टस रियस के साथ कोई ऑफेंस किया है तभी उसे General Exception के अंडर में एग्जेम्पशन मिल सकता है, लेकिन वो भी तब अगर उसका एक्ट General Exception के किसी सेक्शन के अंडर में फॉल होता है। तो यहाँ पे हमने ये देख लिया कि ये जो General Exception है वो इंडियन पीनल कोड में जितने भी ऑफेंसेस और उनके पनिशमेंट के बारे में बात करता है उन्हें ओवरराइड कर सकता है। यानी कि अगर किसी कंडीशन में General Exception के भी कंडीशंस फुलफिल हो रहे हैं और किसी ऑफेंस के लिए रिक्विसाइड एक्टस रियस और मेंस रिया के भी कंडीशन फुलफिल हो रहे हैं तो फिर वहाँ पे उस ऑफेंस के लिए General Exception को हम ज़्यादा इम्पोर्टेंस देंगे रेदर देन उस ऑफेंस से रिलेटेड सेक्शन को।
और इसके साथ ही जनरल एक्सेप्शन ऐसे सभी ऑफेंसेस पर एक तरह से लिमिटेशन लगाता है कि वो सारे सेक्शंस हर पर्सन को अपने अंडर में कवर नहीं करते हैं, जो अगर किसी स्पेशल सर्कमस्टांसेस के कारण कोई ऑफेंस करने के लिए बाध्य हो जाते हैं। IPC में General Exceptions के बारे में सेक्शन 76 से 106 तक बात की गई है, जिनके बारे में हम इस पूरी सीरीज़ ऑफ वीडियोस में डिटेल में समझेंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि इस जनरल एक्सेप्शन को IPC में इंट्रोड्यूस करने के पीछे IPC के ड्राफ्टर्स का आखिर ऑब्जेक्ट क्या था। IPC को जब उसके ड्राफ्टर्स ने ड्राफ्ट किया था तब उन्होंने इस असम्पशन के साथ, यानी कि इस मान्यता के साथ IPC को ड्राफ्ट किया था कि IPC के अंडर कवर होने वाले जितने भी पर्सन्स हैं वो सभी मानसिक रूप से स्वस्थ हैं, उनके अंदर राइट और रॉन्ग के बीच अंतर करने की पर्याप्त क्षमता है, यानी कि कैपेबिलिटी है, और इसके साथ ही वो किसी भी तरह के प्रेशर या थ्रेट, यानी कि किसी भी तरह के दबाव या डर में कोई काम नहीं कर रहे हैं। लेकिन IPC के ड्राफ्टर्स का ये जो एजम्पशन था वो तो एक तरह से फिक्शन ही था, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि ऐसे बहुत से पर्सन हैं जो मानसिक रूप से पूरी तरह से स्वस्थ नहीं होते, इंसेन होते हैं। ऐसे बहुत से पर्सन्स हैं जिनके अंदर सही और गलत के बीच अंतर करने की रिक्विजिट कैपेबिलिटी नहीं होती, जैसे कि बच्चे। और ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि हो सकता है किसी न किसी प्रेशर या फिर किसी के थ्रेट के अंडर के में आकर मजबूरी में कोई ऑफेंस कमिट कर देते हैं। तो अब जाहिर सी बात है कि ऐसे पर्सन्स जो राइट और रॉन्ग के बीच फ़र्क नहीं कर सकते, इंसेन है या फिर किसी थ्रेट के अंडर में काम कर रहे हैं, इन्हें किसी ऐसे पर्सन के बराबर तो नहीं रखा जा सकता जिसने पूरी फिजिकल और मेंटल एबिलिटी का यूज़ करते हुए किया है। ऐसे कुछ स्पेशल कैटेगरीज के लोगों के लिए ही जनरल एक्सेप्शन को इंट्रोड्यूस किया गया। अब यहाँ पे ये भी बात थी, अगर हम हर ऑफेंस और हर Penal Provision के साथ उसके एक्सेप्शन को भी बताने लगते तो IPC एक बहुत ही एग्जॉस्टिव डॉक्यूमेंट बन जाता। यहाँ पे शायद आपको ये नहीं समझ में आ रहा होगा कि ऑफेंसेस और Penal Provisions में क्या अंतर होता है। ऑफेंसेस वो सेक्शंस होते हैं जो किसी ऑफेंस को डिफाइन करते हैं, यानी कि कोई ऑफेंस क्या होगा इसके बारे में बताते हैं। जैसे कि सेक्शन 120 ए क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के बारे में बताता है, सेक्शन 107 अबेटमेंट क्या होता है उसके बारे में बताता है, सेक्शन 299 कल्पेबल होमिसाइड, सेक्शन 300 मर्डर और ऐसे ही और भी बहुत सारे सेक्शंस। और ये सारे तो ऑफेंसेस के बारे में बताते हैं। अब इसके बाद हम अगर देखें तो सेक्शन 120 बी क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के पनिशमेंट के बारे में बात करता है। वहीं सेक्शन 302 300 यानी कि मर्डर के पनिशमेंट के बारे में बात करता है। सेक्शन 304 कल्पेबल होमिसाइड यानी कि 299 के पनिशमेंट के बारे में बात करता है।
तो ये जो पनिशमेंट के बारे में बात करते हैं, हम इन्हें ही कहते हैं IPC के Penal Provisions. तो IPC को बिना किसी कारण बहुत ज़्यादा बड़ा बनाने से बचने के लिए और इसके साथ ही सेम सेक्शन को कई बार रिपीटेशन से रोकने के लिए तो IPC के ड्राफ्टर्स थे, उन्होंने ऐसे स्पेशल कैटेगरीज के पर्सन्स के लिए एक सेपरेट चैप्टर ही IPC में ऐड कर दिया जनरल एक्सेप्शन के नाम पे। लेकिन अब यहाँ ये क्वेश्चन अराइज होता है कि IPC के ड्राफ्टर्स ने जनरल एक्सेप्शन के चैप्टर को तो इंट्रोड्यूस कर दिया, लेकिन अब हमें यहाँ ये बात कैसे पता चलती है कि जो General Exceptions है वो IPC के हर ऑफेंस पर लागू होंगे। तो IPC के ड्राफ्टर्स ने इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए चैप्टर 2 जनरल एक्सप्लेनेशंस में Section 6 को ऐड किया। अब हम देख लेते हैं कि Section 6 आखिर कहता क्या है। Section 6 बात करता है definitions in the code to be understood subject to exceptions, यानी कि इसका टाइटल साफ तौर पर यह बोलता है कि इस कोड में यानी कि इंडियन पिनल कोड में जितने भी डेफिनेशंस दिए गए हैं, फिर वो डेफिनेशंस चाहे पनिशमेंट के हो या फिर Penal Provisions के हो, उन सभी डेफिनेशंस को जब हम पढ़ेंगे और समझेंगे तो हमें अपने दिमाग में जनरल एक्सेप्शन को भी साथ में रखते चलना है। तो ये सेक्शन अपनी बॉडी में ये बोलता है कि थ्रू आउट दिस कोड, यानी कि इस कोड में every definition of an offence, यानी कि किसी भी ऑफेंस का हर डेफिनेशन, एवरी Penal Provision और इन डेफिनेशंस और Penal Provisions के वो सभी इलस्ट्रेशन को हम जनरल एक्सेप्शन को अपने माइंड में रखते हुए ही समझेंगे। दो, ये जो एक्सेप्शंस हैं उन्हें इन डेफिनेशंस, Penal Provision या फिर इलस्ट्रेशंस में बार-बार रिपीट नहीं किया गया है। अब यहाँ पे फिर ये क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या जनरल एक्सेप्शन केवल उन्हीं ऑफेंसेस के लिए है जिनके बारे में इंडियन पिनल कोड में बताया गया है, या फिर ये उन ऑफेंसेस पर भी लागू होगा जो किसी स्पेशल या फिर लोकल एक्ट से गवर्न होते हैं। स्पेशल लॉ और लोकल लॉ क्या होते हैं, इसके बारे में IPC के Section 41 और 42 में बताया गया है। Section 41 ये कहता है कि स्पेशल लॉ वो लॉ होते हैं जो कि किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के साथ ही डील करते हैं। अगर हम इनके एग्जाम्पल्स की बात करें तो है पॉक्सो एक्ट, जो कि स्पेसिफिकली बच्चों के साथ जो क्राइम होते हैं, जो ऑफेंस होते हैं, उनसे डील करता है। आर्म्स एक्ट, जो कि अगर किसी पर्सन ने अपने पास किसी भी तरह का कोई हथियार रखा है तो इस तरह के पर्टिकुलर सब्जेक्ट से ही डील करता है। और वहीं लोकल लॉ ऐसे लॉज के बारे में बात करता है जो कि इंडिया के किसी पर्टिकुलर टेरिटरी यानी कि किसी पर्टिकुलर पार्ट में इनैक्ट होता है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि rent laws, land related laws और लोकल सेफ्टी के लॉज इंडिया के अलग-अलग भाग में अलग-अलग होते हैं।
तो यहाँ पे यही क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या ये जनरल एक्सेप्शन केवल IPC के लिए है या फिर इस तरह के स्पेशल और लोकल लॉज के लिए भी हैं। तो इसका आंसर हमें मिलता है IPC के Section 40 के पैरा 2 में। Section 40 डिफाइन करता है ऑफेंस को और इसका पैरा 2 ऑफेंस को डिफाइन करते हुए ये बोलता है कि ऑफेंस एक ऐसी थिंग की ओर डिनोट करता है जो कि इस कोर्ट के अंडर या फिर स्पेशल या फिर लोकल लॉ के अंडर में पनिशेबल होते हैं। यानी कि IPC के Chapter 4 General Exception की applicability न सिर्फ IPC पर बल्कि स्पेशल और लोकल लॉज पर भी होगी। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन अराइज होता है कि हम क्यों Section 40 की बात IPC के जनरल एक्सेप्शन में माने, क्योंकि जनरल एक्सेप्शन में तो ये बात कहीं भी अलग से नहीं बताई गई है कि जनरल एक्सेप्शन किसी स्पेशल या लोकल लॉ पर भी एप्लीकेबल होंगे। तो हम Section 40 को IPC के जनरल एक्सेप्शन की applicability के लिए क्यों माने? तो इसका आंसर मिलता है हमें Section 7 ऑफ Chapter 2 में, जो कि ये बताता है कि अगर किसी भी बात को IPC में एक बार कहीं पर भी एक्सप्लेन कर दिया गया है तो फिर थ्रू आउट द IPC उसका मतलब वही होगा, एक बार एक्सप्लेन कर दिया गया है। ये Chapter 4 of IPC स्पेशल और लोकल लॉज पर इसलिए एप्ली-, एप्लीकेबल होगा by the virtue of Section 40 para 2 read with Section 7। अब हम यहाँ पे ये समझेंगे कि ये जो जनरल एक्सेप्शन है इसे प्रूफ करने का बर्डन किसके ऊपर होता है, उस पर्सन के ऊपर जिसने क्राइम किया है, जिसे हम एक्यूज्ड कहते हैं, या फिर प्रोसिक्यूशन के ऊपर, यानी कि जिसके ऊपर उस पर्सन ने क्राइम किया है, ये बात प्रूफ करने का बर्डन होता है। हमने प्रोसिक्यूशन, डिफेंस, इन सारे ही वर्ड्स का मतलब अपनी एक वीडियो में अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है। अगर आपको इन सभी वर्ड्स का मतलब समझना है तो फिर आप उस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अगर हम यहाँ पर Burden of Proof की बात करें तो हमें ये पता है कि जब तक किसी पर्सन का क्राइम या फिर ऑफेंस प्रूफ नहीं हो जाता तब तक हम उस पर्सन को, अ, गिल्टी नहीं मान सकते, और ये बात क्रिमिनल लॉ का एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है। तो इसलिए किसी पर्सन ने कोई ऑफेंस किया है या नहीं, इसके सभी एस्पेक्ट को प्रूफ करने का जो बर्डन होता है वो प्रोसिक्यूशन पे होता है। किसी भी ऑफेंस के सभी एस्पेक्ट का मतलब होता है कि प्रोसिक्यूशन को यहाँ पर एक्टस रियस, मेंस रिया, कॉजेशन, सारी चीज़ों को प्रूफ करना होगा किसी पर्सन के ऑफेंस को प्रूफ करने के लिए।
तो ये तो बात हो गई कि ऑफेंस को प्रूव करने का बर्डन किस पे होता है, लेकिन अगर हम इसकी बात करें कि जनरल एक्सेप्शन को प्रूव करने का बर्डन किसके ऊपर होता है, अक्यूज्ड या फिर प्रोसिक्यूशन के ऊपर, तो इसका आंसर करता है इंडियन एविडेंस एक्ट का सेक्शन 105, जो कि जनरल एक्सेप्शन को प्रूव करने का जो बर्डन है वो अक्यूज्ड के ऊपर डालता है। यानी कि अगर किसी अक्यूज्ड ने ये बात क्लेम किया है कि उसका किया गया ऑफेंस जनरल एक्सेप्शन के अंडर में आता है, तो ये बात उस अक्यूज्ड को ही प्रूव करनी होगी। और इसके साथ ही इंडियन एविडेंस एक्ट का सेक्शन 103 भी इसी बात की ओर इशारा करता है। ये स्पेसिफिकली अक्यूज्ड के लिए बात नहीं करता, न ही ये स्पेसिफिकली प्रोसिक्यूशन के लिए बात करता है, पर ये इन जनरल ये बोलता है कि अगर डिफेंस या फिर प्रोसिक्यूशन में से कोई भी पार्टी अपनी किसी बात पर कोर्ट को यकीन दिलवाना चाहती है तो फिर कोर्ट को उस बात पर यकीन आए, इसके लिए जो प्रूफ, अ, कोर्ट में दिखाने की ज़रूरत है उसका बर्डन उसी पार्टी पर होगा जो ये बात चाहती है कि कोर्ट उसके बात पर यकीन करे। अब इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन आता है स्टैंडर्ड ऑफ प्रूफ की। प्रोसिक्यूशन के लिए किसी पर्सन के ऑफेंस को प्रूफ करने के लिए, लिए एविडेंसेस के जिन स्टैंडर्ड्स की ज़रूरत होती है, जनरल एक्सेप्शन को प्रूफ करने के लिए उस स्टैंडर्ड की ज़रूरत नहीं होती है। अगर हम बात करें कि किसी पर्सन के अगर हमें ऑफेंस को या फिर गिल्ट को प्रूफ करना है, तो यहाँ पे जो स्टैंडर्ड ऑफ प्रूफ है वो बहुत हाई होना चाहिए और इसके साथ ही बियॉन्ड एनी रीजनेबल डाउट होना चाहिए। यानी कि अगर प्रोसिक्यूशन को ये प्रूफ करना है कि किसी पर्सन ने कोई क्राइम किया है तो उसे एक हाई लेवल ऑफ एविडेंस को प्रूफ करने की ज़रूरत होती है और साथ ही उसे बियॉन्ड एनी रीजनेबल डाउट, यानी कि उसके प्रूफ में एक छोटा सा भी लूप होल या फिर एक छोटी सी भी संभावना नहीं होनी चाहिए कि उस पर्सन ने क्राइम नहीं किया है। और वहीं अगर हम बात करें standard of proof for proving general exception, तो हमें यहाँ पर बियॉन्ड रीजनेबल डाउट ये बात प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं होती कि अक्यूज्ड का किया हुआ जो ऑफेंस है वो जनरल एक्सेप्शन के अंडर में आता है। अक्यूज्ड अपने ऑफेंस को जनरल एक्सेप्शन के अंडर में दो तरीके से प्रूफ कर सकता है। पहला है कि वो सीधे तौर पर कुछ पॉजिटिव एविडेंसेस को प्रूफ करके ये बता दे कि उसका ऑफेंस जनरल एक्सेप्शन के अंडर ही फॉल होता है। और दूसरा तरीका ये है कि प्रोसिक्यूशन ने अक्यूज्ड के ऑफेंस को प्रूफ करते वक्त जिन एविडेंसेस को पेश किया और उसके साथ जिस स्टोरी को सुनाया, उन सारे एविडेंसेस और स्टोरी में एक लूप होल क्रिएट कर दे, एक डाउट क्रिएट कर दे कि यहाँ पर उसके द्वारा किया गया जो ये ऑफेंस है वो जनरल एक्सेप्शन के अंडर में फॉल हो सकता है। तो यहाँ पे क्रिएट हो जाता है बेनिफिट ऑफ डाउट, जिसका फ़ायदा यूजुअली अक्यूज्ड को ही मिलता है।
और जब यहाँ पे जनरल एक्सेप्शन अक्यूज्ड प्रूफ कर देता है किसी भी दो तरीके से, तो यहाँ पे फिर से जो Burden of Proof है अक्यूज्ड के ऑफेंस को प्रूफ करने का, वो वापस प्रोसिक्यूशन पे चला आता है। अब और यहाँ पे प्रोसिक्यूशन का भी ये काम होता है कि अक्यूज्ड ने जो डाउट एविडेंसेस और उसकी स्टोरीज पर कास्ट किया है वो उसे दूर करके फिर से बियॉन्ड एनी रीजनेबल डाउट ये प्रूफ करे कि अक्यूज्ड ने जो ऑफेंस किया है वो किसी भी जनरल एक्सेप्शन के अंडर में नहीं आता और पूरी तरह से पनिशेबल है। और इसके साथ ही कि यहाँ पे अगर किसी कोई अक्यूज्ड है और अगर उसने अपने जनरल एक्सेप्शन को प्लीड करने के लिए कोई special plea फाइल नहीं की है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस अक्यूज्ड को जनरल एक्सेप्शन का फ़ायदा होगा ही नहीं, तब भी अगर उसका ऑफेंस जनरल एक्सेप्शन में फॉल होता है। क्योंकि जो Section 6 है वो कोर्ट के ऊपर इस ड्यूटी को प्लेस करता है कि कोई भी Penal Provision जब भी कोर्ट इंटरप्रेट करती है तब उसे उस Penal Provision को जनरल एक्सेप्शन के साथ ही इंटरप्रेट करना होगा। और इस तरह से अगर किसी पर्सन ने special plea फाइल नहीं की है जनरल एक्सेप्शन के लिए, तो फिर ये कोर्ट की स्टैट्यूटरी ड्यूटी है कि वो ये एग्जामिन करे कि क्या अक्यूज्ड के द्वारा किया गया ये ऑफेंस जनरल एक्सेप्शन के अंडर कवर होता है या नहीं। अगर हम इसे छोटे में समझें तो सबसे पहले प्रोसिक्यूशन को एक हाई स्टैंडर्ड ऑफ प्रूफ और बियॉन्ड रीजनेबल डाउट ये प्रूफ करना होता है कि किसी पर्सन ने कोई ऑफेंस कमिट किया है। तो सेकेंड स्टेप में अक्यूज्ड को ये प्रूफ करना होगा कि उसका ऑफेंस जनरल एक्सेप्शन के अंडर फॉल होता है। और इसके बाद फिर से Burden of Proof प्रोसिक्यूशन पे शिफ्ट हो जाएगा बियॉन्ड एनी रीजनेबल डाउट ये प्रूफ करने के लिए कि ऑफेंस उसी ने किया है। यहाँ पर हमने जनरल एक्सेप्शन के Introduction के पहले पार्ट को समझ लिया। So if you like this video then please subscribe to Your Education Hub, Share this video with your friends. Thank you for watching.